नमस्कार, मैं जूही, आप देख रहे हैं live India har pal. कौन है नारायण हरि उर्फ भोले बाबा, आइए जानते हैं इस खबर में। hathras में हुई भगदड़ के बाद अब लोगों के मन में एक ही सवाल उठ रहा है कि भोले बाबा कौन है, जिनके सत्संग में शामिल होने के लिए कई लोग पहुंचे थे, जिस दौरान भगदड़ मच गई और 121 लोगों ने अपनी जान गंवा दी, जिसमें ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे शामिल थे। नारायण हरि उर्फ भोले बाबा का असली नाम सूरजपाल है। वह मूल रूप से कासगंज जिले के बहादुर नगर का रहने वाला है। वह बचपन से ही अपने पिता के साथ खेती करता था, लेकिन इसके बाद वह पुलिस विभाग में भर्ती हो गया। पुलिस विभाग में लगभग 18 सालों तक नौकरी करने के बाद उन्होंने वीआरएस ले लिया। कहा जाता है कि सूरजपाल का शुरुआत से ही अध्यात्म की तरह झुकाव था, लेकिन 1990 के दशक में पुलिस विभाग की नौकरी छोड़ने के बाद वह पूरी तरह से इस ओर मुड़ गए। उन्होंने तभी से सत्संग कराना शुरू कर दिया। सूरजपाल के तीन भाइयों में से एक की आकस्मिक मौत हो गई थी, जिसके बाद उसने बहादुर नगर में अपने भाई के नाम पर एक ट्रस्ट शुरू किया। इसका आश्रम भी बहादुर नगर में ही है। वह मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम के नाम से सत्संग का आयोजन करते रहे हैं। वह खुद को हरि का शिष्य बताते हैं। इस वजह से उन्होंने अपना नाम सूरजपाल से बदलकर नारायण सरकार हरि कर दिया। वह अपने प्रवचन में अक्सर कहते हैं कि सरकार हरि पूरे ब्रह्मांड के मालिक है। क्यों पहनते हैं वो सूट और नीली टाई, आइए जानते हैं। पुलिस विभाग से बीआरएस लेने के बाद नारायण हरि को सत्संग के समय हमेशा सफ़ेद सूट और नीली टाई पहने देखा जाता है। वह अनु अनुसूचित जाति समाज से आते हैं, इस वजह से वो प्रतीक के तौर पर इन विशेष रंगों को पहने दिखाई देते हैं। उनकी पत्नी अक्सर उनके साथ सत्संग में के दौरान मंच पर बैठी नजर आती है। उनकी पत्नी को माता श्री कहा जाता है। नारायण हरि उर्फ भोले बाबा की कोई संतान नहीं है। बहादुर नगर में आश्रम खोलने के बाद गरीब और वंचित वर्ग के लोगों में उसकी लोकप्रियता तेजी से बढ़ी। आज के समय में उनके लाखों अनुयायी हैं। बाबा के अनुयायी uttarpradesh के अलावा राजस्थान और मध्य प्रदेश में बड़ी संख्या में हैं। वह सुरक्षा के लिए वॉलंटियर्स को रखते हैं जो उनके सत्संग की सुरक्षा का पूरा इंतजाम करते हैं। आपको बता दें कि दो साल पहले भी जब देश में कोरोना की लहर चल रही थी, उस समय uttarpradesh के फारुखाबाद में मई 2022 में इनके सत्संग का आयोजन किया गया। जिला प्रशासन में सत्संग में केवल 50 लोगों को शामिल होने की उन्नति अनुमति दी थी, लेकिन कानून की धज्जियां उड़ाते हुए पचास हजार से अधिक लोगों को सत्संग में शामिल हुए थे। यहाँ उमड़ी भीड़ के चलते शहर की यातायात व्यवस्था ध्वस्त हो गई। और अगर इस बार की hathras में हुई घटना के बारे में बात करें तो इस कार्यक्रम में कई हजार लोग मौजूद थे। कार्यक्रम के आयोजकों ने कार्यक्रम के लिए अनुमति मांगी थी, मगर जो प्रशासन को भक्तों की संख्या के बारे में जानकारी दी गई थी उससे कहीं ज़्यादा भक्त कार्यक्रम में मौजूद थे, जिसके वजह से भगदड़ मच गई थी। आज की खबर में इतना ही। देखते रहिए live India har pal. धन्यवाद।